हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्रियेटिव लाइफ, हम लोग जो है आज देखेंगे क्लास फोर की बुक से, जो कि आपका है चैप्टर नमबर एट, जिसमें हमने अपवर्त और अपवर्तक के बारे में पढ़ा, जो कि आप इंग्लिस में इसको कह सकते हैं, मल्टिपल्स और तो इसके बारे में जो कम्पलीट डीटेल चैप्टर है, वो आपको डिस्क्राइब किया जा चुका है, हम लोग यहाँ पर आज अभ्यास को देखेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अभ्यास प्रस्त, इसमें जो है अपना जो पहला प्रस्त है, इसमें कह रहा है, नि अभी संख्याएं अपवर्त में होंगी, वो या तो दी गई संख्या के बराबर होंगी, या फिर उससे बड़ी होंगी, तो दी गई संख्या में हम करम से 1, 2, 3, 4, 5 से गुड़ा करेंगे, तो यहाँ पर जो संख्याएं हमको मिल जाएंगी, वो यहाँ पर इसकी अपवर् का 16 पाच पूछ रहा है तो चार गुड़े पाच तक हम करेंगे तो यह हो जाएगा चार पच्चे 20 तो इस प्रकार से जो हमारी अपवर्द संख्या हो जाएगी वो चार आठ बारह सोलह और बीस हो जाएगी जो कि चार की आपवर्द संख्याओं में होगा एक इसी प्रकार से हम अगले प्रस्ण को भी देख लेंगे तो इसमें जो है यहां पर दिया गया है च्छ जो कि खर नंबर है तो च्छ में हम क्रम से एक दो तीन चार पांच का गुड करेंगे तो यहां पर क्रम से आप गुड़ा करते हैं जाएंगे च्छ एक कम च्छ च्छ दुनी बार है फिर च्छ तिरिक अठारा फिर च्छ चव चौबीस फिर उसके बाद च्छ पंजे इस प्रकार से इसके जो है पांच अपोर्ट आप देख सकते हैं उसके बाद जो है गया नंबर प्रस्ण है गया में जो है नौ का पूछा है तो उसी प्रकार नौ से हम एक दो तीन चार पांच का क्रम से गुड़ा करते चले जाएंगे ति हो जाएगा नौ कम नौ नौ दुनी अठारा उसके बाद नौ तिरिक 27 उसके बाद नौ चौक 36 उसके बाद हो जाए यह डारेक्ट अगर पूछ रहा है पांच वापवर्त क्रम से बताईए छटवा तो आप डारेक्ट उसमें 5-6 का गुड़ा कर दीजी तो अपवर्त में हमेशा यही चीज ध्यान देना होता है जो दी संख्या होगी वह उससे बराबर होगा या उससे जो है बढ़ा होगा जो भी अपवर्त आप निकालेंगे और इसी का उल्टा होता है जो वह होता है अपवर्तक अगले प्रस्न में यहां पर जो है अपवर्तक ही पूछा गया है इसमें कह रहा है 35 का एक अपवर्तक 5 है मतलब यहां पर 5 एक अपवर्तक है इसका और दूसरा अपवर्तक क्या हो पहरब द कूछ रहा है तो अब इसमें पांचा में किसका गोड़ा कर दें कि 350 हो जाए कोजाए six इसके दो प्रफ़ूरक्य हो गए पास और सां इस प्रकार से जोग वह क्यों और दीया ङर दिया हो दो पूर्टरन से भाजित कर देगा अगर माल जी 35 है तो 35 को ये पूरी तरह से भाजित कर देगा जैसे 5 तो 5 से करेंगे तो ये भी कट जाएगा उसके बाद एक-एक से भी ये कट जाएगा ठीक इसी प्रकार से आप इसको सॉल्ब कर सकते हैं जलिये प्रस नंबर 3 को हम देख लेते हैं निमल्लिक्प संख्याओ market सबसे चौंठे और सबसे बड़े अपवर्थक बताओ यहां पर सबसे एक संख्या का अपवर्तक होता है इस प्रकार से का का हो जाएगा एक और 15 ठीक फिर उसी प्रकार से खा का हो जाएगा 36 और एक और उसी प्रकार से गह का भी हो जाएगा यहां पर एक और उसके बाद घह का भी हो जाएगा एक तो एक सबसे छोटा अपोर्तक है और जो दी गई संख्या होगी वो आपकी जो है सबसे बड़ी अपोर्तक होगी अब यहां पर next question कह रहा है चार नंबर question इसमें कहा जा रहा है 10 और 20 के बीच की सभी अभाज्य संख्याओं लिखिए तो यह बहुत ही simple questions है तो इसको बड़ी आसानी से आप solve कर सकते हैं अब आज संख्याओं वो होती है जो स्वयम और एक के अलामा किसी और से कटती नहीं है मतलब एक से कटेंगी या फिर वो स्वयम कटेंगी इसमें जो संख्याओं होंगी वो होगी 11 11 स्वयम से कटेंगा और उसके बाद एक से कटेंगा उसके बाद 13 भी सिर्फ तेरह से ही कटेंगा और एक से उसके अलामा और किसी से नहीं कटेंगा उसी प्रकार से आगे है सत्रह, सत्रह भी एक अभाजी संख्या है यह है, एक से और्ष्यम से कटेगी और उसके बाद यह उन्नीस है उन्नीस भी स्वयम से कटेगा और एक से कटेगा इस प्रकार से 10 और 20 के बीच में आपकी चार जो है अभाजी संख्याएं हैं जो है 11, 13, 17 और Eles ठीक उसी परकार से चलिए अगले question को देख लेते हैं question number 5 है तीस के सभी अभाज जी अपवर्तक लिखो तो यहाँ पर जो है अपवर्तक पूछा है लेकिन अभाज जी पूछा है तो अभाज जी मतलब जो की स्वयम और एक क्यानों किसी और से ना कटे और एक चीज का ध्यान देना है अपवर्तक है तो तीस का अपवर्तक जो है इससे अपका छोटाई होगा इसमें जो संख्याय होंगी पहले होगी दो ठीक उसके बाद जो है तीन अभाज संख्या होगी और तीन से यह कट भी जाएगा उसके बाद चार नहीं होगा पांच पांच होगा ठीक 30 यह अपोर्तक तो है लेकिन जो है यह क्या है भाज्य है उसी प्रकार से 7 से यह कटेगा ही नहीं 8 8 से जो है यह अपोर्तक होगा लेकिन अभाज्य नहीं होगा इसी प्रकार से आप करते जाएंगे तो 10 भी इसका अपोर्तक होगा लेकिन वह भाज्य होगा इस प्रकार से आएगा 2 3 और 5 इसके अलावा और कोई भी जो इसका अपोर्ट तक है वह आभाज्य नहीं है तो इस परकार से आप पर 5 नंबर क्वेस्टन तक सॉल्व कर सकते हैं चलिए अगले किस तरफ चलते हैं जो कि है इसमें क्या कह रहा है दी गई संख्याओं दो तीन चार पांच छे ताथ आठ नौ और दस यहां पर जो संख्याएं हैं इसको ध्यान से देख ली जी दो तीन चार पांच छे साथ, आठ, नौ और दस में सभी विसम संख्याओं का योग करना है योग करना है विसम संख्याओं का और फिर सभी संख्याओं का सम संख्याओं का योग करना है तो चलिए सबसे पहले हम विसम संख्याओं का कर लेते हैं ठिक इसमें जब आप विसम संख्याओं लेंगी तो यह हो गया, 3, 5, और जब लेंगे, तो यह हो जाएगा, 7, और यह लेंगे, यह हो जाएगा, 9, इसको आप यहाँ पर जोड़ दीजिए, 3, 5, 7, 9, इसको आपको जोड़ देना है, चलिए, जोड़ कर इसको देख लेते हैं, 5, 3, 8, और यह हो जाएगा, 7 है, तो 8, 7, 15, 15 में जब आप 9 जोड़ देंगे, तो 9, 5, यह हो जाएगा, 14, यह टुटल संख्या आप किया जाएगी, 24, ठीक, तो यह जो है, कौन सी संख्याएं हैं, 20 संख्याएं, आप इसके बाद हम सम संख्याओं को जोड़ लेंगे, 2, 4, 2, 6, 6, 12, 12, 12, 8, 20, 20, 10, 30, आप इसको भी जोड़ लीजिएगा, 2, 4, 6, 8, 10, तो यह आपका हो जाएगा, 4, 2, 6, 6, 12, 12, 8, 20, 10, 30, इस परकार से, आप दिगे जो संख्याएं हैं, इसको योग से इसको अंतर ग्याद कर लेना है, अब 30 में से आप 24 घटा देंगे, जो इसका result आजाएगा, वो आपका answer आजाएगा, 6, इस परकार से, जैसे ज चीजें दी गई हैं, वस उसी सरह से हमको इसको solve करना है, चलिए, आगे देख लेते हैं, question number 7, इसमें संख्या साथ के अभाजी गुडन खंड प्राप्त करने के लिए, गुडन खंड ब्रिच का निर्माड करें, चलिए, गुडन खंड ब्रिच का निर्माड यहाँ पर कर दिया जाता है, तो यहाँ पर जो एक आपकी complete संख्या है, वो 60 हो जाएगा, अब यहाँ पर 60 किन संख्याओं से कटेगा, यहाँ पर हम इसको लिख देंगे, सबसे पहले यह 2 से कट जाएगा, और यहाँ पर बच जाएगा, 30 थिक, तो 30 दुनी, 60, अब इसको 30 को काटेंग सबसे पहले, दो से कट जाएगा, दो कमडो, उसके बाद यहाँ पर बच जाएगा, 15 है दूनी, 30 थिक, अब इसके बाद हम 15 को कर लेंगे, तो इस जो है, तीन से कट जाएगा, और इसके बाद जो है, यह कट जाएगा, पाच से, थेक है, तो 3 और 5, इस प्रकार से जो इसक गुड़े-2, गुड़े-3, गुड़े-5 इस प्रकार से 2-2-4-3-12-255 जो इसका आपका एंसर हो जाएगा, इस प्रकार से आप गुड़नखंड ब्रिच के द्वारा इस प्रकार से आप गुड़नखंड निकाल सकते हैं, ठेक चलिए, इसके बाद जो है हम अगले प्रस्ण क की तरफ चलते हैं जो की यहां पर प्रश नंबर आठ दिए गया है तो आठ नंबर प्रशन की तरफ यहां पर देखते हैं वह चोटी से चोटी संख्या बताव जिसे किसी सम संख्या में जोडने पर विस्हां प्रापत होती है अगर Spa अगो लिज актив कुई विसंख्या में आप जोड़ देंगे तो वो जो है आपको विसम संख्या प्राप्त हो जाएगी जैसे यहां पर आप देख सकते हैं दो में आपने एक जोड़ा तो यह हो गया तीन पर सम संध्या से जोड़ने पर सम संध्या प्राप्थ थो अम आलेज दिसम संध्याएं है तीन पांच और शाथ अब इसमें भी सिर्फ वही नंबर है एक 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 आप जोड़ देंगे तो हैं पर आपको सम संहें परああ जाएं जैसे डिल एक चार पांच एक शे और साथ एक आठ और यह संख्याय जो है आपकी क्या है यह संख्याय सभी आपकी समसंख्याय इस प्रकर्षते अगर क्वेस्चन हो तो आप आसानी से सॉल्ब कर सकते हैं आप 51 और 71 के बीच में सभी समसंख्याय बतानी है 51 के बाद आप जोड़ते जाएए 52 समसंख्याय वहीं है जिसके इकाई के अंग पर आपको 2, 4, 6, 8 और सुन देखने को मिलता है यह हो गया 52 उसके बाद 33 नहीं होगा उसके बाद हो जाएगा 54 पचपन में नहीं होगा उसके बाद हो जाएगा यह 56 और उसके बाद जो है यह हो जाएगा आपका पतावन नहीं होगा 58 फिर उसके बा फिर 62 फ्र उसके बाद 64 फिर उसके बाद 66 उसके बाद फिर हो जाएगा आपका 68 और फिर उसके बाद आपका हो जाएगा 70. फिर उस परकार से आपकी जो सभी समसंख्याएं हैं वो निकल के सामने आ Jazाएंगी. 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68 और 70 तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नौ, दस दस आपकी जो है समसंख्याएं आपको मिल गए है तो यह रहा हमारा अचका अभ्यास प्रस्ट आसा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज चैनल को लाइक करिए, सेयर करिए और सब्सक्राइब करिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और जो होगा नेक्स्ट चेप्टर आपका तब तक के लिए गुडबाई एंड टेक केर